तो अगले पाँच मिनट में हम लोग ये देख लेंगे कि भारत में जो Vultures हैं वो कितने हैं, कितने अलग-अलग उनकी प्रकार की स्पीशीज़ का जो अलग-अलग जो नाम है कई बार कंफ्यूज कर देते हैं, और उनका एक्चुअल में जो स्टेटस है कि कितने ज़्यादा वो खतरे में हैं, वो सारी बातें मैं सिखा दूंगा आपको। ठीक है, सिर्फ पाँच मिनट वेट करना। ये टॉपिक मैं क्यों पढ़ा रहा हूँ, अभी रिसेंटली आपने एक ये न्यूज़ देखी होगी द हिंदू में कि केरला, तमिलनाडु और जो कर्नाटक राज्य है वो प्रॉपर क्या हो रहा है कि एक सिंक्रोनाइज्ड vulture का एक सर्वे कराने वाले हैं। पहले क्या होता था, अलग-अलग कराते थे तो वो डुप्लीकेशन वाला एक दिक्कत होती थी कि एक ही vulture को चार बार गिन लिया पता लगे और खुश हो गए कि इतने हैं ये। अब साथ में मिलके करेंगे तो एक्चुअल डेटा हमारे पास आ जाएगा, उसके अकॉर्डिंग हम कंजर्वेशन एफर्ट लगा पाएंगे। और फिर बीच में वो जो रीज़न आपको पता भी होगा कि डाइक्लोफेनेक ये जो ड्रग के कारण किडनी पे काफ़ी ज़्यादा फ़र्क पड़ा था, नेक ड्रूपिंग वगैरह जैसी कुछ डिसीजेस देखने को मिली थी Vultures को, तो उसके चलते बहुत बड़ी मात्रा में जो है Vultures खतरे में आ गए थे। तो यही तीन स्टेट जो है अभी एक पहले सेपरेट सर्वे कराया करते थे, लेकिन अब जो है डुप्लीकेशन ऑफ डाटा ना हो इसलिए अब ये सिंक्रोनाइज करके इसको कराने वाले हैं। तो आने वाली आज इस क्लास में मैं भारत में जो नौ प्रकार के Vultures मिलते हैं कौन से हैं, क्या नाम है, नाम के अकॉर्डिंग में उसको फिर हम लोग कौन कितने खतरे में है वो हम लोग तुरंत याद कर लेंगे। बहुत अच्छा तरीका है देखना। सबसे पहले हम बात करेंगे क्रिटिकली इंडेंजर्ड। आईयूसीएन के द्वारा ये जो कैटेगरी होती है क्रिटिकली इंडेंजर्ड, मतलब आप समझ जाइएगा कि एक, एक मान लीजिए कि लगभग 10 साल में लगभग आप 90% जनसंख्या खत्म कर चुके हैं, टोटल काउंटिंग भी बहुत जिसकी कम हो चुकी है। तो अब क्या होता है, नहीं पढ़ के जाओगे तो फिर कोई भी ऐसे जब नाम आते हैं oriental white backed vulture, slender billed vulture, long billed vulture और रेड हेडेड vulture, बस परेशान हो रहे हैं ये क्रिटिकली है और इसके साथ मिक्स करा दिया यदि मान लो इजिप्टियन और इंडियन griffon vulture या मान लीजिए हिमालयन सिनेरियस करके या बेर्डेड, तो फिर बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। तो अब इसका एक तरीका है बढ़िया से, ध्यान से सुनना। देखो क्या लिखा है, ओरिएंटल वाइट, वाइट वर्ड, एक वाइट वर्ड निकाल देता हूं मैं बाहर, ठीक है। फिर है स्लेंडर बिल्ड vulture, या नॉर्मली आप इसको स्लेंडर वर्ड यूज कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद में लॉन्ग बिल्ड vulture, ये जो जिप्स इंडिकस है मतलब ये Indian vulture है, इसका नाम Indian vulture भी आप लोग देख लीजिएगा। तो एक इंडियन वर्ड भी यूज कर सकते हो आप, नहीं तो एक लॉन्ग वर्ड हो जाएगा। और एक रेड-हेडेड vulture है, तो एक कौन सा है, रेड हेडेड। तो मतलब ध्यान देना दो तो कलर हो गए, रेड और व्हाइट वाला याद कर लेंगे हम लोग, है ना, कि रेड और व्हाइट वाला जो मतलब रेड हेडेड और व्हाइट बैक्ड vulture या व्हाइट रम्प्ड vulture जो भी बोले, वो अपने को याद रखना है कि ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीशीज में आते हैं। फिर एक लॉन्ग और स्लेंडर, लॉन्ग नाम याद रखना या इंडियन नाम जो आप रखोगे तो लॉन्ग स्लेंडर, स्लेंडर वर्ड, तो लॉन्ग स्लेंडर, ये सब याद करने में आपको तुरंत पता लग जाएगा कि यार ये जो है नाम किस चीज़ के हैं, तो ये क्रिटिकल इंडेंजर्ड। तो क्रिटिकली इंडेंजर्ड कौन से vulture हो गए, तो एक अपने लिए याद रखना है लॉन्ग, ठीक है, एक स्लेंडर, ठीक है। अब हो सकता है नहीं समझ आए तो ये प्यारा भारत लगा देना इसके आगे, बाकी तो एक रेड-हेडेड vulture रहेगा और एक वाइट रम्प्ड, ये हो गए चार तुरंत आपने अलग कर लिए सर।
तो अब बात आ गई वन टू थ्री फोर, तो ये चारों जो हो जाएंगे वो क्या हो जाएंगे अपने लिए, अपने लिए ये जो है ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, सबसे ज़्यादा खतरे में जो है वो ये है। Indian vulture के बारे में बोले चाहे ये रेड बोले, तुरंत आप समझ जाओ। जब भी न्यूज़पेपर में लिखा होगा ना, अब नाम तो आप चेक कर लेना कि इनमें से कोई सा तो नहीं है, तो तुरंत आपको याद हो जाएगा। <coughs> आगे बढ़ते हैं, अब आती है बात Egyptian vulture की। तो इसके बाद वाली जो कैटेगरी होती है, देखो जो सबसे ज्यादा खतरे में होता है वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड होता है, फिर इंडेंजर्ड होता है, फिर उसके बाद में वल्नरेबल होता है, फिर उसके बाद में फॉर एग्जांपल नियर थ्रेटेंड होता है, खतरे की ओर, और फिर लीस्ट कंसर्न मान लो। लीस्ट कंसर्न मतलब कि जिसमें ज़्यादा भी चिंता की बात नहीं है, खतरे की ओर है, ये संवेदनशील है, ये संकटग्रस्त है या अत्यंत संकटग्रस्त है। तो अब इंडेंजर्ड मतलब इस पे आ चुके हैं हम, ये वाले हमने वो चार पढ़ लिए हैं, ठीक है। अब ये तो इजिप्त को याद कर लो कि यार इजिप्त वाला जो है वो इंडेंजर्ड है, ठीक है, मतलब समझ रहे हो, long slender red white critically endangered, ठीक है। और इसके बाद में इंडेंजर्ड कौन सा होगा, Egyptian vulture, इजिप्त वाला। ओके, कर लोगे, कोई दिक्कत यहां तक? इसके बाद में क्या है भाई, इंडियन griffon vulture है, ध्यान रखना, आप ग्रिफॉन वर्ड को अच्छे से याद रख लेना। ग्रिफॉन अब ये लीस्ट कंसर्न वाला है हालांकि, लेकिन उसके पहले तीन ये नियर थ्रेटेंड कर लो जो खतरे की ओर हैं। तो देखो मेरा मतलब क्या है कि सबसे ज्यादा क्रिटिकली इंडेंजर्ड वाले कर लिए आपने, इंडेंजर्ड वाले कर लिए, और नियर थ्रेट लीस्ट कंसर्न वाला एक इंडियन ग्रिफॉन याद कर लिया यदि मान लीजिए, ठीक है। अब बस हो गया, बचा क्या, ये बचे तीन, तीन जो बचे हैं। अब ये जो ऑलरेडी लास्ट बचेंगे वो एंटी की तरफ ले जा सकते हो आप, कि हिमालयन ग्रिफॉन, आ, उसके बाद में cinereous vulture और bearded vulture, ये सब नियर थ्रेटेंड होंगे। कहीं कहीं यूरेशियन वर्ड भी इसको लिख देते हैं इंडियन ग्रिफॉन वगैरह में, तो थोड़ा देख लीजिएगा इसको। तो देखो क्या सीखने को मिला आपको, सिंपल सी बात है कि मेरे को यदि कोई रेड बोल दे, वाइट बोल दे, लॉन्ग इंडियन या वाइट के साथ में इसके साथ में स्लेंडर लिख दे, तो ये सब क्रिटिकल सबसे ज़्यादा खतरे में आ जाएंगे। फिर इजिप्त जो है वो इंडेंजर्ड में आ जाएगा, फिर इंडियन ग्रिफॉन वो लीस्ट कंसर्न पे आ जाएगा, बाकी जो बचे हैं वो नियर थ्रेटन में आ जाएंगे, हिमालयन ग्रिफॉन, सिनेरियस और bearded. देखो उम्मीद कर रहा हूँ ज़्यादा समय नहीं लिया मैंने आपको, पाँच मिनट में, लेकिन मैंने आपको तैयार करा है। आराम से जो है इनको एक बार लिस्ट बना लेना, आप कभी भी देखना, कभी दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि स्टेटस इस बार आने की मतलब संभावना है कि आ, कौन सा किस स्थिति में है, तो एटलीस्ट आपको दिक्कत नहीं होगी। बाकी S G Y T one zero ये डिस्काउंट कोड है, इसको हमेशा यूज़ करें फॉर द सब्सक्रिप्शन, खूब डिस्काउंट मिल जाएगा, छः महीने का एडिशनल बेनिफिट भी अभी मिल रहा है। डिस्क्रिप्शन में सब कुछ आपको मिल जाएगा, लिंक वगैरह, सब्सक्रिप्शन लें और कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं आप लोग Unacademy पर। Thank you so much.